नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक फली वाला कुटज लेकर आया हूं, जो कि बड़ा ही दुर्लभ होता है, घना जंगलों के बीच में प्राप्त होता है। तो दोस्तों, कुटज के करीबन दो प्रजाति होते हैं। एक तो मैं एक तो मैंने आपको पहले दिखा चुका हूं कि जो लंबे लंबे पतले पतले और दो दो फली एक साथ में लगे होते हैं, और आज जो कुटज लेकर आया हूं यह एक फली वाला है। मैं आपको दिखाता हूं, मैं आपको दिखाता हूं कि वह फली कैसा होता है। ते, तो देखिए दोस्तों, यह है कुटज की एक फली, मोटे मोटे हैं। यूं तो ये भी तीन तीन फली एक एक जगह लगा हुआ है, लेकिन ये कुछ अलग क्वालिटी कुटज है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। इस फ, इस कुटज को भी तोड़ने पर दूध निकलता है, वह दूध भी मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, यह बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है, एक तरह से जड़ी बूटी है। जो लोग नहीं देखें, देख लीजिए, पहचान लीजिए। और जब इस कुटज के फली को तोड़ा जाएगा तो तोड़ने के बाद कुछ इस तरह से अंदर का सीन है, वो भी देख लीजिए। और हाँ दोस्तों, कुटज को तोड़ने के बाद उसके अंदर रेशम जैसा कॉटन निकलता है, मतलब रेशम जैसा दिखाई दे रहा है, कुछ हिस्सा रुई जैसा भी दिखाई दे रहा है। और इसी के अंदर जो बीज होता है उस बीज को इंद्रजव कहते हैं। तो दोस्तों, यह कुटज जड़ी बूटी बहुत ही दुर्लभ होता है। अब आओ चलो मैं आपको पतला वाला कुटज दिखाता हूँ कि वह कुटज कैसा होता है। तो देखिए दोस्तों, यह भी कुटज है, इसका वीडियो मैं आपको पहले भी बनाकर दिखा चुका हूँ। यह दो दो फली एक जगह होते हैं और कुटज का पेड़ करीबन 10 फुट से लेकर 15 फुट और कुटज का पेड़ करीबन 10 फुट से लेकर 15 फुट तक ऊंचा होता है। और ये पतला वाला कुटज को भी तोड़ने पर इसके अंदर कॉटन जो है, रेशम जैसा कॉटन दिखाई देता है, मतलब धागा, और इसमें भी दूध निकलता है। इसे भी तोड़ने के बाद इसके अंदर बीज निकलता है, वह बीज, उस बीज को इंद्रजव कहते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके सूखने के बाद वह बीज हमें प्राप्त होगा। और ये पत्ता है, ये पत्ता है कुटज का, और ये है छाल कुटज का।
और ये मोटा वाला कुटज का पत्ता है और ये है लगा हुआ कुटज, यह भी कुटज है। ये देखिए, कुछ दिनों से मैं इसके तलाश में था, पहले कई बार देखा, इसे पहचान नहीं पाया था, लेकिन इसका पहचान मैंने आज किया ध्यान से देखकर। यह कुटज का ही एक प्रजाति है। इसके फली बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं, मोटे मोटे। ये देखिए, आज मैं इसे घर ले जाऊंगा। तो दोस्तों, यहाँ पर करीबन 15-20 पेड़ है कुटज के, जो कि अंदर बाहर है। तो दोस्तों, यह कुटज भारत की प्रसिद्ध औषधि है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, आप इस जड़ी बूटी को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, ये देखिए, ये कुटज के पेड़ का छाल है। इस छाल को निकाल कर, अंदर छाल निकाल कर, ये तो सूख गया है, कच्चा छाल निकाल कर उसे सुखाकर पीस कर पाउडर बनाकर किसी डब्बे में रख लीजिए। और कैसा भी पेचिश हो, पेट में गड़बड़ी हो, अतिसार हो, आंतों में गड़बड़ी हो, तो आप इस कुटज के छाल को शहद के साथ मिलाकर, यानी दो या तीन ग्राम कुटज के छाल को पाँच या दस ग्राम शहद मिलाकर दिन में तीन बार चाटने से पेटों का रोग ठीक होता है। दोस्तों, इस कुटज के छाल का काढ़ा बनाकर करीबन 20 एम एल तक निकाल लीजिए और उस 20 एम एल कुटज के काढ़ा में एक ग्राम सोंठ का पाउडर मिला दीजिए और पाँच ग्राम देसी गाय का घी, तीनों को मिलाकर आप सेवन कीजिए दिन में तीन बार, तो खूनी बवासीर में फायदा होगा। रक्त स्राव को कंट्रोल करेगा। जो बवासीर में रक्त जाता है गुद्दा मार्ग से, वह रक्त बहना रुक जाएगा इसके सेवन से। दोस्तों, यह कुटज की छाल पथरी गलाने में भी काफी फायदेमंद होता है। इस छाल के चूरन में, यानी इस छाल के पाँच ग्राम चूरन को दही में मिलाकर सेवन करने से कुछ दिनों में पथरी गलकर चूर चूर होकर बाहर निकल जाता है पेशाब के रास्ते से।
तो दोस्तों, इसके अंदर जो बीज निकलता है उसे इंद्रजव कहते हैं। दोस्तों, इस कुटज के छाल के काढ़ा से घाव धोने से घाव भी बहुत जल्दी भर जाता है, ठीक हो जाता है। और ये देखिए दोस्तों, यह फली सूख चुका है और इसके अंदर बीज भी है, लेकिन बहुत पतला पतला बीज है। वो बीज भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यूँ तो यह अपने आप हवा मुड़ जाता है, देखो। ये देखो, सब इसी के अंदर बीज है। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यहीं समाप्त करते हैं। इसके बाद भी मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, उसमें कुटज के और भी फायदे आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर मेरा यह बताना, जानकारी देना आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.